कांशीराम जी चमचा युग कह करके दलित समाज के उन लोगों को लांछित कर रहे थे जो अपने समाज की औसत गरीबी और स्तर से ऊपर उठाए थे। उनको ऊपर उठाने में निश्चित रूप से संविधान के अधीन चलाए गए शासन और सरकार की नीतियों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। यानी उनको चमचा कह करके कांशीराम जी न केवल उन लोगों की उपलब्धियों को नकार रहे थे, बल्कि संविधान की उपलब्धियों को भी नकार रहे थे कि कांशीराम और बाबा साहब में मुख्य अंतर क्या है। बाबा साहब अपने समाज की दुर्दशा के खिलाफ खुद लड़ रहे थे। कांशीराम जी समाज के लिए लड़ने की बजाय समाज को लड़ा दिए। वो जैसे ही कुछ कहेंगे कि नहीं मुझे तो मिला, चुप चमचा कहीं के। सामंतवाद के वास्तविक शीर्ष पर रहा कभी। वो अब स्वयं सामंतवाद को अपनी कुरीति मान रहा है। शेष समाज कह रहा कि इसके लिए तुम जिम्मेदार, उसके पास जवाब नहीं है। लेकिन समाज का वह हिस्सा जो सामंतवाद से पीड़ित था, वह यह मान रहा है कि हम स्वाभिमानी हो गए क्योंकि हमारे में सामंती विचार आ गए। हेलो दोस्तों, आप सभी का the logical Indian YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ एडवोकेट पंकज कुमार त्रिपाठी, लखनऊ से। दोस्तों, अभी मैं राहुल नागपाल जी की एक वीडियो देख रहा था बोल पचासी चैनल पर। रतन लाल जी के साथ मेरी बातचीत चैनल पर आप लोग सुनते ही होंगे। और आज सुबह मैं यहां सोच रहा था बैठ करके कि मेरे इलाके में सबसे पहला पेट्रोल पंप जो था उसका मालिक कौन है। मुहम्मदाबाद गोहना एक ऐसा कस्बा है जो मऊ और आजमगढ़ जिले के ठीक बीच में है। जब आप आजमगढ़ से मऊ और बलिया जाएंगे तो आजमगढ़ और मऊ के ठीक बीच में मुहम्मदाबाद गोहना तहसील और कस्बा है। हम लोग जब ग्रेजुएशन में थे, मैं बात कर रहा हूं 93 टू 96 की, उस समय तक एकमात्र पेट्रोल पंप था जनता पेट्रोल पंप, और उस जनता पेट्रोल पंप के मालिक रहे हैं पूर्व सांसद रामधन जी। दोस्तों, हमारा यह क्षेत्र इस समय घोसी लोकसभा क्षेत्र में आता है, सन 2000 के बाद जो परिसीमन हुआ है। लेकिन पहले यह क्षेत्र लालगंज सुरक्षित लोकसभा सीट में आता था। इंदिरा जी की शहादत के तत्काल बाद उन्नीस सौ चौरासी के आखिरी में जो चुनाव हुआ था, उसमें लालगंज सुरक्षित सीट से रामधन राम जी, जो जाति से अपने चमार जाति के हैं, सांसद चुने गए थे। और उसके तुरंत बाद उत्तर प्रदेश विधानसभा का जब चुनाव हुआ था तो उसमें रामबदन राम जी, वह भी जाति से चमार जाति के थे, और उनका एमएलए के रूप में मुहम्मदाबाद गोहना विधानसभा जो सुरक्षित सीट है से निर्वाचन हुआ था। इन दोनों लोगों के पोस्टर्स मैं कक्षा पांच में था, हम लोगों के घरों पर चिपके हुए थे। और इंदिरा जी के शहादत का जो एक बहुत बड़ा जनमानस पर असर था भावुकता वाला, उसका एक प्रचंड लाभ मिला था कांग्रेस पार्टी को, और ये सब लोग चुनाव जीते थे। लेकिन अब जब कांशीराम के चमचा युग पर बात होने लगी है कि जिस समय कांशीराम जी चमचा युग कह करके दलित समाज के उन लोगों को लांछित कर रहे थे जो अपने समाज की औसत गरीबी और स्तर से ऊपर उठाए थे। उनको ऊपर उठाने में निश्चित रूप से संविधान के अधीन चलाए गए शासन और सरकार की नीतियों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। यानी उनको चमचा कह करके कांशीराम जी न केवल उन लोगों की उपलब्धियों को नकार रहे थे, बल्कि संविधान की उपलब्धियों को भी नकार रहे थे। लेकिन आज जब मैं सुबह सोच रहा था तो मैंने पाया कि वो जो पेट्रोल पंप था इस इलाके में, और आज भी है, अब तो बहुत सारे पेट्रोल पंप और खुल गए हैं, उसके मालिक कौन है? तो मैंने जब पता लगाया तो लगा कि उसके मालिक वही रामधन राम जी हैं, जो कभी कांग्रेस के सांसद हुआ करते थे। यानी इस इलाके में जहाँ एक से एक जमींदार परिवार के मिल्की लोग हैं, मुसलमान हैं, पठान हैं और राजपूत हैं, अगर इस इलाके में पहला पेट्रोल पंप किसी का खुला तो वह एक चमार जात के दलित व्यक्ति का खुला। फिर भी कांशीराम को इतनी तकलीफ क्यों थी? क्या कांशीराम और बाबा साहब के अंतर को समझना जरूरी नहीं हो गया है? फिर सुबह से मैंने चिंतन करना शुरू किया कि कांशीराम और बाबा साहब में मुख्य अंतर क्या है। तो मैंने पाया कि, कि बाबा साहब अपने समाज की दुर्दशा के खिलाफ खुद लड़ रहे थे। उसके लिए उनको जहाँ जाना होता था स्वयं जाते थे, सरकार से मदद मांगनी होती थी मांगते थे, कांग्रेस से लड़ना होता था लड़ते थे, कांग्रेस से सहयोग करना होता था कांग्रेसी मंत्रिमंडल में मंत्री बनकर तो सहयोग करते थे। यानी उनका एकमात्र लक्ष्य था अपने समाज की दुर्दशा के खिलाफ लड़ना। उस खिलाफत में कोई भी अगर उनका साथ दे रहा था तो साथ ले रहे थे। और शायद यही कारण है कि जमींदारी उन्मूलन के बाद बहुत सारी जमीनें उस वर्ग को आवंटित की गई। सवर्णों को और जमीन खरीदने पर रोक लगाने के लिए सीलिंग एक्ट पास कर दिया गया। स्कूलों में फीस माफ कर दी गई, जीरो फीस पर एडमिशन दिया गया दलितों को, मुफ्त में एडमिशन। सांसद विधायक की सीट आरक्षित थी, उस समय जो सांसद विधायक बने हैं उनको बुला बुला कर टिकट दिया गया है। स्वयं जीतन राम मांझी जी जो जिस वर्ग से आते हैं वो अपने समाज में उनके पिताजी बिरहा गाते थे, इस नाते थोड़े प्रतिष्ठित परिवार से अपने समाज में थे। ग्रेजुएशन में जब वो पढ़ रहे थे तब कांग्रेस के नेता कॉलेज में जाकर के उनको खोज कर लाए हैं और टिकट दिए हैं। जी हां, मैं बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और हम पार्टी के अध्यक्ष जीतन राम मांझी जी की बात मैं कर रहा हूं। तो क्या ये सब लोग चमचा हो गए? कांशीराम जी ने क्या किया? मैं जब देखता हूं कि कांशीराम जी ने क्या किया तो कांशीराम जी समाज के लिए लड़ने की बजाय समाज को लड़ा दिए। सबसे पहले तो जितनी भी उपलब्धियाँ उस समय की सरकारों ने दलित समाज को दी थी, उन सब उपलब्धियों को उन्होंने चमचा कह दिया, जिससे कि समाज के वे लोग जो इधर सत्ता में बैठकर इधर दे रहे थे, उनको यह समाज कभी सम्मान की दृष्टि से न देखे। यानी कि फ्रैक्शन पैदा कर दिया इन्होंने। जो समाज इनको दे रहा था उसको अपमानित किया, को गालियाँ बकी गई और वो अपने समाज में जिनको मिला था उनको चमचा कह दिया। तो जिनको मिला वो बोलने लायक ही नहीं बचे। वो जैसे ही कुछ कहेंगे कि नहीं मुझे तो मिला, चुप चमचा कहेंगे, जनता बोल देगी। तो इस तरह से इन्होंने जनता के मुद्दों के लिए जनता को लड़ा दिया। तो क्या कांशीराम जी अपने समाज को दूसरे समाज से लड़ा रहे थे? इनके जीवन काल में ही राजनीतिक घटनाक्रमों को देखा जाए तो पहले अपनी पार्टी का एक मुलायम सिंह यादव जी की पार्टी के साथ गठबंधन कर चुनाव लड़ते हैं, फिर वो अस्वस्थ हैं, बिल्कुल राजनीति में सक्रिय हैं। उसी समय बिना किसी कारण के मुलायम सिंह यादव सरकार से जब बहुजन समाज पार्टी समर्थन वापस लेती है तो उस समय कांशीराम जी एकदम चुप रह जाते हैं, कहीं उनकी कोई आवाज आती ही नहीं है, एकदम मौन है। और फिर जिन सवर्णों के खिलाफ स्वाभिमान भरे थे, उन्हीं सवर्णों के वोट से बनी बीजेपी के समर्थन से वो मुख्यमंत्री बनने देते हैं अपनी पार्टी से, लेकिन कांशीराम जी का कोई बयान नहीं आता है। तो क्या बाबा साहब जो अपने समाज की दुर्दशा के खिलाफ खुद संघर्ष कर रहे थे और लड़ रहे थे, कांशीराम जी अपने समाज को दूसरे समाज से लड़ा रहे थे? यदि ऐसा है और जो दिख रहा है ऐसा ही दिख रहा है, तो यह एक बहुत बड़ा कारण है कि मैं बाबा साहब को तो महापुरुष मानूँगा, लेकिन किसी भी ऐसे व्यक्ति को मैं महापुरुष नहीं मान सकता जो अपने समाज को दूसरे समाज से लड़ाता हो। अगर ऐसा ही मानना हो तो हिंदुत्व के नाम पर जो राजनीति चल रही है उसी से मुझे परहेज क्यों होता? जो समाज कांशीराम जी के कहने पर सवर्णों को गाली दे रहा था, उसी समाज और पार्टी की नेता मायावती जी यादवों को भी अपशब्द बकने से नहीं चूकी। हरियाणा चुनाव में जाटों को और उससे पहले लोकसभा चुनाव में हार के बाद मुसलमानों को भी अपशब्द बकी हैं। तो जो लोग ये कह रहे हैं कि कांशीराम जी ने स्वाभिमान से जीना सिखाया है, तो क्या आप गाली देने को स्वाभिमान जगना मानते हैं कि सबको गाली दीजिए, अपनी हार का, अपनी पराजय का, अपने फेल होने का, अपने आगे न बढ़ पाने का ठीकरा दूसरों पर फोड़िए और गाली दीजिए, यही स्वाभिमान है? या वैज्ञानिक चेतना का विकास करिए, शिक्षा शेरनी का दूध है उसको पी करके शिक्षित होकर चीजों को सोचिए और आगे बढ़िए, जो बाबा साहब ने कहा वह उचित मार्ग है। पेंशन समाप्त हो गई है, कांशीराम जी और मायावती जी का उस पर कोई भी कमेंट नहीं मिलेगा। सरकारी नौकरियों में भर्ती नहीं हो रही है, कोई विज्ञापन नहीं है, इस पर, पर मायावती जी का कोई बयान नहीं मिलेगा। जो समाज समानतावाद के वास्तविक शीर्ष पर रहा कभी, वह स्वयं सामंतवाद को अपनी कुरीति मान रहा है। शेष समाज कह रहा है कि इसके लिए तुम जिम्मेदार, उसके पास जवाब नहीं है। लेकिन समाज का वह हिस्सा जो सामंतवाद से पीड़ित था, वह यह मान रहा है कि हम स्वाभिमानी हो गए क्योंकि हमारे में सामंती विचार आ गए। तो इसलिए मैं कहूँगा कि बाबा साहब को ठीक उल्टा कर रहे हैं कांशीराम जी। कांशीराम के विचारों को लेकर चलना चाहते हैं तो बिल्कुल चलिए, ये आपकी इच्छा पर है। लेकिन नफरतकारी विचार की कीमत वह समाज ज़्यादा चुकाता है जो अपने नफरती नेता पर आँख मूंद कर विश्वास करके स्वयं नफरती बन जाता है। चुनाव आपके हाथ में है कि आपको अंबेडकरवाद पर चलना है कि नफरतवाद पर चलना है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, ना आए डिसलाइक करिए। चैनल सब्सक्राइब न किए हो सब्सक्राइब करिए। जय संविधान।